नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel moneymatters में। इस video में मैं आपको बात बताऊंगा Home Loan कैसे लिया जाता है, Home Loan क्यों लिया जाता है और आपको Home Loan कितना लेना चाहिए। इन्हीं सब बातों के ऊपर डिस्कस होगी और आपको इस video में पता पड़ेगा कि आपकी एलिजिबिलिटी भी क्या है। Video शुरू करने से पहले आप सभी दोस्तों से मेरा निवेदन, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरीके से और इन्फॉर्मेशन आपको आगे भी मिलते रहे और बेल आइकन को दबाना भी ना भूलें। तो आपको सबसे पहले बताता हूँ कि लोन की ज़रूरत क्यों पड़ती है। जब भी आप कोई घर खरीदने जाते हैं तो उस घर के जो आज की प्राइस है करीब 25 से 35 लाख के बीच में होती है, जो कि एक सैलरीड पर्सन के लिए ये पॉसिबल नहीं है कि उस वो इतनी ज़्यादा रकम को एक साथ पे कर सके। तो वो क्या करता है कि आधा कुछ पैसा अपने पास से करता है, जो भी उसने सेविंग की होती है, बाकी वो कुछ पैसा अपने मित्रों से लेता है। और आजकल वैसे भी कोई आपको उधार देगा नहीं, तो आपको सबसे बढ़िया बैंक है, बैंक या एनबीएफसी के पास आप जाते हैं। तो होता क्या है कि हाउस और होम दो तरीके से आप इसे को डिवाइड कर सकते हैं। हाउस होता है बीम, वाल और लेंटर के ऊपर टिका हुआ, जबकि अगर इसी का दूसरा अगर वर्जन हम लें होम, तो होम जिसको स्वीट होम्स भी बोलते हैं, वो आपकी, आपके प्यार और आपकी मेमोरीज और आपकी क्या बोलते हैं सपनों को साकार करता है। तो जब आप इस तरीके से कोई घर बनाने जा रहे हैं तो आपको लोन लेने की जरूरत पड़ती है। अब लोन लेने के लिए जब आप एनबीएफसी के पास जाते हैं तो वो आपका असेसमेंट करता है कि आपकी कितने आपको लोन मिलेगा। अब सबसे बड़ी प्रॉब्लम वो है कि चलिए आपको कई ऐसे बैंकर भी मिल जाएंगे कि और कई आपको एजेंट भी मिल जाएंगे बैंक में जो आपको बोलेंगे कि नहीं आपकी एलिजिबिलिटी तो इतनी है, मैं आपसे को इतना, जैसे आपकी 15 लाख की एलिजिबिलिटी है वो 18 या 20 लाख का आपको लोन सैंक्शन करवा देगा। वो आप जब उससे क्वेश्चन करेंगे तो बोल देगा नहीं आगे जब आपकी सैलरी बढ़ेगी तो उसके अकॉर्डिंग भी आपका अभी से ही कंपेयर वो मैंने करके और सब कुछ मैनेज कर दिया। पर ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको बताता हूँ कि आपको सबसे पहले करना क्या चाहिए। जब भी आप लोन लेने जाते हैं तो उसमें सबसे बड़ा होता है कि सेल्फ जो असेसमेंट आपको करना चाहिए। सेल्फ असेसमेंट का मतलब यह है कि आपको जो भी इंफॉर्मेशन है उन सारी इंफॉर्मेशन को आप खुद अपने में इकट्ठा कीजिए और वो सही और एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन आप बैंक को प्रोवाइड करने की कोशिश कीजिए, जिसमें कि है आपकी एज क्या है, आपकी एलिजिबिलिटी क्या होगी बैंक डिसाइड करेगा, आपकी सर्विस कितनी बची हुई है। होता क्या है कि कई ऐसी भी जॉब है जिसमें आदमी वीआरएस भी ले लेता है, वॉलंटियर रिटायरमेंट ले लेता है। उस टाइप की सर्विस में आपको ये सोचना पड़ेगा कि आपको अभी कितने साल और सर्विस करनी है और वो चीज़ आपको बैंक को डिस्क्लोज करोगे तो बैंक को ज़्यादा आसानी होगी आपका जो भी लोन है वो मैनेज करने में या सैंक्शन करने में। तो ये कुछ चीज़ें हैं। टाइप ऑफ एम्प्लॉयमेंट्स आपका कैसा है, आपका सैलरी हो या फिर आपकी कोई अदर सोर्स ऑफ इनकम है, तो इस तरीके की सारी बातें आपको बैंक को शेयर करनी चाहिए और उसी के अकॉर्डिंग आपका बैंक लोन सैंक्शन करेगा। दूसरी होता है कि क्रेडिट स्कोर। देखिए आप जब बैंक के पास जाते हो तो बैंक आपका क्रेडिट स्कोर करता है। क्रेडिट स्कोर होता क्या है, 300 से और 900 के बीच की रेटिंग है।
ये जो है सिविल एक रेटिंग देता है, आपका क्रेडिट देता है, तो वो जो अगर आपकी साढ़े सात सौ से ऊपर है तो बैंक को कोई प्रॉब्लम नहीं होती है आपको लेने में। ये जो क्रेडिट स्कोर है वो किसके ऊपर डिपेंड करता है, अगर इसकी बात करें तो आपका क्रेडिट स्कोर आपकी रिपेमेंट हिस्ट्री के ऊपर, आपने अगर कोई पहले लोन लिए हैं, आपके पास कितने क्रेडिट कार्ड हैं, कितने अकाउंट हैं, किस तरीके से आपने पर्सनल लोन कोई ले रखा है या Home Loan पहले वो सॉरी कार लोन या ऑटो लोन कोई ले रखा है, तो इस तरीके से अगर कोई लोन है उसकी आपकी आपने उसको रिपेमेंट किस तरीके से किया, ये सारा का सारा जो चेक करता है, तो वही सब अगर आपने कुछ डिफॉल्ट किया है तो आपका इसमें सिविल में सब मेंशन हो जाता है और वो आपकी सिविल जो हिस्ट्री होती है, सिविल स्कोर होता है, उसके ऊपर बैंक आपको लोन सैंक्शन करता है। अगर आपका सिविल स्कोर साढ़े सात सौ तक किसी मतलब जो है अच्छा कंसीडर किया गया, साढ़े सात सौ से नीचे होता है तो आपको लोन मिलने में दिक्कत हो सकती है। अब अगली वो बात करते हैं कि आपके ऊपर रिसर्च, आप रिसर्च का मतलब ये है कि आपको पता करना चाहिए जो आप जमीन ले रहे हो वो जमीन आपकी फ्री एंड फेयर तो है होनी चाहिए, क्या इसके ऊपर ऐसा तो नहीं है कोई कानूनी कागजी या पचड़े लग रखे हो या फिर ये कई बार रिसेल हो रखी हो। तो इस तरीके से काफ़ी चीज़ें होती हैं जिसको कि मतलब आपकी क्वालिफिकेशन के ऊपर जो लोन क्वालिफिकेशन है उसके ऊपर वो अलग डालते हैं। ऐसा तो नहीं है जो आप लोन जिस ज़मीन के ऊपर लेने जा रहे हो उसके ऊपर पहले से ही किसी ने लोन ले रखा हो। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपको ऊपर आपको ध्यान देने की ज़रूरत है, आपके साथ में एज वेल एज आप बैंक भी ध्यान देता है। अब आपको बताते हैं कि अब ये भी होता है कि जो लोन होता है दो टाइप का होता है, एक फ्लोटिंग होता है, फिक्स्ड टाइप होता है। एक्चुअली इस कंसीडर फ्लोटिंग किया जाता है। फ्लोटिंग इसलिए कंसीडर किया जाता है क्योंकि जब आप लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं तो उस टाइम पे जो फ्लोटिंग रेट है वो आपको ज़्यादा अच्छा काम करता है आपके क्या बोलते हैं लोन के ऊपर। लोन की जो आर ओ आई है वो फ्लोटिंग पर ठीक बैठती है। अब आपको ये भी ध्यान देना है कि आपका बैंक कौन सा है, रेट ऑफ इंटरेस्ट उसका क्या है। एक्चुअली होता क्या है कि जब आप जाते हैं बैंक के पास तो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट तो बाहर आपको शो होगा कि 8.23 या 8.3 परसेंट, और जब आपका सैंक्शन होता है तो 8.8 या 8.9.25। तो वो सब आपकी जो जो सिक्योरिटी बैंक अपने हिसाब से डिटरमाइन करती है कि आप किस क्राइटेरिया में आते हैं। बेशक आपको ऑफर किया जा रहा है 8.25 पर जब आपका सैंक्शन हो रहा है तो आपको हो रहा है 8.75, जो जो 50 पैसे का डिफरेंस आता है, 50 का होता है पॉइंट का डिफरेंस, वो बहुत माइनर करता है। ये चीज़ें आपको बैंक के साथ डिस्कस करनी चाहिए। अब मैं आपको बता देता हूँ एक्चुअली होता क्या है कि आपको लोग कंसिडर करें कि आप लॉन्ग टर्म जाइए, लॉन्ग टर्म लोन लीजिए। जैसे कि अगर आप 25 साल के लिए लोन लेते हैं तो आपकी जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो मतलब तो सेम रहेगा, बट जो आपकी आर ओ जो ई एम आई आएगी वो ई एम आई आपकी बहुत कम हो जाएगी। तो ऐसा कुछ भी जो ज़्यादा नहीं होता है। अगर आप देखें अगर 20 साल की 25 साल की ई एम आई में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं आता। अगर आप दोनों की तुलना करेंगे तो आपको डेढ़ से दो हज़ार रुपये का ही मात्र फायदा होगा। और इस फायदे के ए, ए, इसके ऊपर अगर आप देखेंगे कि आपने पे कितना किया तो मेरी समझ में आप पे कर डालोगे ग्यारह से बारह लाख। हम हम एक एग्जाम्पल लेते हैं बीस साल के अगर लोन की बात करें तो अगर बीस साल का एक हम एक लोन लेते हैं बीस साल के लिए, वो अमाउंट आपको बताता हूँ, एक मतलब फॉर एग्जाम्पल आपने पैंतीस लाख रुपए का लोन लिया और आपकी रेट ऑफ इंटरेस्ट है आपका एट पॉइंट सिक्स परसेंट का, एक लिया आपने पच्चीस साल का, तो आपको बताता हूँ कि जो पच्चीस साल के लिए आप लोगे तो उसके ऊपर आपकी जो ईएमआई बनेगी वो अट्ठाईस हजार चार सौ उनचास रुपये बनेगी। आप कैलकुलेट करके देख लीजिए एट पॉइंट सिक्स के हिसाब से अगर करेंगे। और यही अगर पैंतीस साल का लोन जब अगर आप बीस साल के लिए लेते हो तो आपको जो रेट ऑफ ईएमआई आपकी बनेगी तीस हजार पांच सौ छप्पन रुपए के आसपास बनेगी। और जब आप पच्चीस साल में जो पेमेंट करोगे वो आप करोगे पचास हजार, सॉरी, पचास ला-, हाँ, पचास लाख पच्चीस हजार सात सौ साठ रुपए पे करोगे। और यही अगर आप बीस साल के लिए करते हो तो आप अड़तीस हजार, अड़तीस लाख बयालीस हजार नौ सौ सड़सठ रुपए आप पे करते हो मात्र। तो आप देख लीजिए कि आपने सिर्फ पांच साल का जो है आप ये बढ़ाने से आपको तकरीबन तकरीबन ग्यारह लाख बयासी हजार सात सौ तिरानवे रुपए फालतू देने पड़े हैं। तो ये और आपकी ईएमआई में अंतर कितना आया, इक्कीस सौ सतहत्तर रुपए में। अब ये आपको चूज करना है कि आपको इक्कीस सौ सतहत्तर रुपए बचाने हैं या फिर आपको बारह लाख, अप्रोक्सीमेटली बारह लाख रुपए बचाने हैं। तो इसलिए ये नहीं है कि मैं ये बोल रहा हूँ नहीं आप छोटे ईएमआई चूज कीजिए, ये भी आपको देखना है। अगर आप, मैं, मेरा जो अपना व्यू है वो ये है, अगर आपके पास पैसा है और पैसा आप जल्दी पे कर सकते हो तो आप जल्दी से जल्दी उसको पे करने की कोशिश कीजिए। अब आपको मैं दूसरा एक और इसमें बताता हूं कि अगर आपकी ईएमआई होनी कितनी चाहिए। ईएमआई जो आपकी टोटल इनकम का चालीस से चालीस परसेंट होना चाहिए, इससे ज़्यादा की ईएमआई ठीक नहीं होती है। अगर आपके अदर सोर्स ऑफ इनकम भी हैं तो आपकी जो सैलरी है उस सैलरी के ऊपर पचास से साठ परसेंट से ज़्यादा की ईएमआई आपकी नहीं होनी चाहिए। जो पचास साठ परसेंट आप अपनी सैलरी का उसमें दे दीजिए, क्योंकि अदर, आपके अदर सोर्स ऑफ इनकम है तो वहां से आपका मैनेज हो जाएगा। और दूसरा है कि आप अपनी जो आपकी सर्विस बची हुई है उसका भी ध्यान रखिए और उस सर्विस के अकॉर्डिंग ही आप अपना जो है लॉन्ग इसका टर्म चूज कीजिए, कितने टर्म के लिए आपको लोन चलाना है। क्योंकि आपको आज सैलरी तो पचास हजार रुपये मिल रही है, जब आप पेंशन जाएंगे तो आपकी पेंशन पच्चीस हजार रुपये मात्र रह जाएगी। तो जिससे कि आपको जब बाद में आज मतलब ठीक है, अगर आपने पंद्रह साल बाद आपकी पच्चीस हजार रह जाती है तब आपको बहुत प्रॉब्लम होगी वही पे करने में। हो सकता है उस टाइम उन पे आपकी पेंशन भी बढ़ जाए और आपकी सब कुछ क्या बोलते हैं आपका ये सब बढ़ जाए, तो वो सब आपको मैनेज करना है, इन चीज़ों का ध्यान देना है। आशा करता हूँ कि ये video आपको बहुत पसंद आया होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि आपको किस तरीके से कितना लोन आपके लिए सही है। अगर आपको ये video पसंद आया तो ये video अपने मित्रों को भी शेयर कीजिए ताकि वो home loan जब लेने जाएं तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। इसी नोट के साथ करता हूँ video को एंड अप।